नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप सभी PF Members को EPFO यानी PF के 2023 के एक बहुत ही बड़े और नए अपडेट की एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी के बारे में बताने वाला हूं, एक बहुत ही बड़ी गुड न्यूज़ के बारे में बताने वाला हूं, जिसे सुनकर आप सभी PF Members खुशी से झूम उठोगे। जी हाँ, आप सभी PF Members को बता दूं कि भाई सभी PF Members के सर के ऊपर से एक बहुत ही बड़ी मुसीबत हट चुकी है, मतलब एक बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम सॉल्व हो चुकी है। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना है, पूरी की पूरी कंप्लीट जानकारी इसी वीडियो में देने वाला हूँ, तो देर किस बात की है, चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो में। तो दोस्तों, इस वक्त हम लोग EPFO यानी PF की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुके हैं। लिंक आप लोगों को इस वेबसाइट का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जिस पर आप क्लिक करोगे तो आप इस वेबसाइट पर आ जाओगे। भाई अब डायरेक्ट मुद्दे की बात करते हैं कि भाई खुशखबरी क्या है, गुड न्यूज़ क्या है, क्योंकि भैया सभी PF Members इसी के लिए आए हैं ना। तो मैं आप लोग को बता दूं, यहाँ पर आ, नीचे की तरफ आ जाते हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते कि फ़िलहाल में ही EPFO का एक बहुत ही बड़ा अपडेट आया था कि भाई जो भी लोग यहाँ पर आप देख सकते हैं अपने पुराने पासवर्ड से यहाँ पर यूएन पासवर्ड और कैप्चा फिल करके सिंपली नीचे की तरफ आके, मतलब जैसे ही यूएन पासवर्ड डाल के यहाँ पर लॉगिन पे क्लिक करेंगे, ठीक है, यहाँ पर लॉगिन पे क्लिक करेंगे तो उनके सामने नया पासवर्ड बनाने का ऑप्शन आ जाता है ना। ये तो आप लोगों को पता ही होगा भाई, मतलब कि पुराने जो पासवर्ड है वो रद्द कर दिए गए थे, ये अपडेट तो आप लोगों को पता ही होगा। लेकिन एक बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम भी आ रही थी पासवर्ड बनाते हुए, जिसका स्क्रीनशॉट मैं यहाँ पर लगा दूंगा कि भाई जैसे ही हम गेट आधार ओटीपी पर क्लिक करते थे ओल्ड पासवर्ड वगैरह फिल करके, आप लोग समझ रहे हो ना अच्छे से, तो वहाँ पर भाई आधार ओटीपी आता ही नहीं था, यहाँ पर एक एरर आ जाता था जो कि आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर ये एरर आता था ना। तो आप लोगों के लिए बड़ी खुशखबरी है, बड़ी गुड न्यूज़ ये है कि भाई ये जो प्रॉब्लम है, ये जो एरर है अब सॉल्व हो चुका है। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना है, जो आधार ओटीपी है वो अब आ रहा है, मतलब PF के अब सभी काम बहुत ही आसानी से हो रहे हैं, ठीक है ना। अभी देखिए भाई, पहली बात तो ये आपका भाई बिना प्रूफ के कोई बात नहीं करता, तो मैं अभी आप लोगों को लाइव भी दिखाऊंगा, ठीक है ना। तो चलिए पहले मैं यहाँ पर डिटेल्स फिल कर लेता हूँ। तो वो जो डिटेल्स है मैंने यहाँ पर फिल कर दिया। हम सिंपली करेंगे क्या भाई, यहाँ पर साइन इन पर क्लिक करके लॉग इन कर लेंगे, साइन इन कर लेंगे, ठीक है। तो मैं यहाँ पर साइन पर क्लिक कर देता हूँ। आप लोग देख सकते हो मैंने साइन पर क्लिक कर दिया, तो आप लोग को थोड़ा सा यहाँ पर वेट करना है, पेज रिलोड हो रहा है। अब यहाँ पर आप लोग देख सकते हो जो पेज है वो रिलोड हो चुका है और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो जो नया अपडेट है वो ये था, ठीक है ना, कि भाई काइंडली अपडेट योर पासवर्ड, जो भी आप पुराना पासवर्ड है वो नहीं चलेगा, वो रद्द कर दिया गया, अब आपको पासवर्ड बनाना पड़ेगा। ये अपडेट तो मैंने आप लोग को बता दिया था, ठीक है, यहाँ तक सब कुछ ठीक था। लेकिन भैया जो मेन प्रॉब्लम है वो ये आ रही है कि यहाँ पर ओल्ड पासवर्ड डालने के बाद, न्यू पासवर्ड डालने के बाद, फिर कंफर्म न्यू पासवर्ड डालने के बाद जैसे ही हम यहाँ पर नीचे आते हैं, एग्री पे क्लिक करते हैं और यहाँ पर गेट आधार ओटीपी पर क्लिक करते हैं तो एरर आ जाता था, है ना। तो अभी मैं आप लोग को लाइव बिल्कुल डिटेल फिल करके दिखाता हूँ कि एरर आ रहा है या नहीं। बाकी मैंने आप लोगों को बता दिया एरर नहीं आ रहा है, ये मैं आप लोगों को लाइव ही दिखा देता हूँ। आप लोग देख सकते हो जो ओल्ड पासवर्ड मैंने यहाँ पर फिल कर दिया और न्यू पासवर्ड भी फिल कर दिया। आप लोगों को ये तो पता ही होगा ना भाई, ओल्ड पासवर्ड पुराना वाला पासवर्ड डालना है, न्यू पासवर्ड जो भी आप नया पासवर्ड बनाना चाहते हो, ठीक है। अब देखिए, अब मैं यहाँ पर नीचे आ जाता हूँ, ठीक है। आपको सिंपली यहाँ पर मैंने कंसेंट पे पहले ही क्लिक कर दिया था, आपको सिंपली यहाँ पर कंसेंट पे क्लिक करना है, एग्री कर दिया, ठीक है, एग्री कर देता हूँ मैं, एग्री कर दिया। अब उसके बाद भाई नीचे आ जाना है, जूम कर देता हूँ और यहाँ पर आप लोगों को सिंपली गेट आधार ओटीपी पर क्लिक करना है। अब मैं क्लिक कर देता हूँ, आप लोग देख सकते हो जो भी आपके सामने लाइव है। अब आपको यहाँ पर ओके पे क्लिक करना है।
ओके पे क्लिक कर दिया। अब यहाँ पर जो पेज है वो रिलोड होगा, आपको थोड़ा सा वेट करना है। अब भाई जो खुशखबरी है वो आपके सामने आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। लोडिंग पूरी होते ही यहाँ पर क्या लिखा गया, an OTP has been sent to your Aadhaar link mobile number. जो भी आपके लास्ट के डिजिट है वो यहाँ पर शो हो गए हैं, जबकि पहले एरर आ रहा था। भाई सबसे पहले मैंने आप सभी PF Members को बता दिया कि जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो चुकी है, जबकि मुझे सभी PF Members ने कहा भी था कि सर जैसे ये एरर ठीक होगा, प्रॉब्लम सॉल्व होगी, आप हमें वीडियो बना के जरूर बताइएगा। अब आपको सिंपली भैया यहाँ पर वो ओटीपी फिल करना है, आधार ओटीपी जो आया है, और उसके बाद सिंपली यहाँ पर चेंज पासवर्ड पर क्लिक करके जो अपना पासवर्ड है वो चेंज कर लेना है। तो भैया PF Members की एक बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम सॉल्व हो चुकी है और सबसे पहले हमने आप लोगों को ये इन्फॉर्मेशन दी, सबसे पहले हमने आप लोगों को ये अपडेट दिया। अगर आप लोगों के लिए वीडियो मददगार साबित हुई हो, आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो, तो प्लीज़ भाई इस वीडियो को एक लाइक जरूर करिएगा, कमेंट जरूर करिएगा और शेयर जरूर करिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा। वीडियो अच्छी लगी चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद दोस्तों।